हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? मैं सुनील कुमार गुप्ता आपका स्वागत करता हूं अपने इस YouTube channel पर। Sure Success with Sunil Sir आपके लिए हमेशा नई नई जानकारियां बहुत रिसर्च के बाद लाता है। आपको पता है नेशनल डिफेंस एकेडमी का एग्जाम 16 अप्रैल 2023 को संपन्न हो गया है। अब आपके मन में एकदम दुविधा होगी, एकदम एक एजम्पशन चल रहा होगा कि भाई रिजल्ट कब आएगा जिससे हम अगले स्टेज एसएसबी या फिर किसी भी तरह से तैयार हो सके। तो इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी दी जाएगी, लेकिन सबसे पहले इस वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए। अगर आपको और कोई भी जानकारी चाहिए कमेंट करना ना भूलिएगा। इस चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए और अपना सपोर्ट देते रहिए। देखिए बच्चे, 16 अप्रैल को जो ये एग्जाम हुआ है उस एग्जाम से पहले कई एग्जाम हमने कंडक्ट कराए हैं NDA के बच्चों के द्वारा। मतलब मैं करवाया नहीं हूं, मतलब बच्चों को तैयार करवाया हूं, ठीक है ना। तो ये NDA का जो एग्जाम 1 2023 हुआ है, ये हमने पिछले सालों के एक्सपीरियंसेस के आधार पर एक एक्सपेक्टेशन लगाई है। लास्ट ईयर जब रिजल्ट आया था तो it was only in 15 days. पिछली बार जो रिजल्ट आया था वो मात्र 15 दिनों में आ गया था, लेकिन इस बार का सीन थोड़ा सा अलग है, नंबर ऑफ कैंडिडेट्स ज्यादा हैं। और दूसरी बात यह है कि जो 15 दिन वाला सेशन हो रहा है वो आ, मतलब टाइमिंग हो रहा है वो ऐसे समय पर पूरा हो रहा है कि वो 15 दिन में, के समय में आना मुश्किल लग रहा है। तो मुझे लग रहा है कि मई का first week will be critical. अब देखिएगा यूपीएससी का जो रिजल्ट है किस दिन आएगा, एग्जैक्ट डेट कोई मतलब ऐसा एक्सपेक्टेशन हो ही नहीं सकता है, ऐसा एक एक एग्जैक्ट डेट बताना मुश्किल होता है। लेकिन फिर भी मेरे जो हमने स्पेकुलेशन है या फिर जो मैंने अनुमान लगाया है पिछले समय में सारे सही रहे हैं। जैसे इस बार एडमिट कार्ड का रहा है, पिछली बार एडमिट कार्ड का रहा है, रिजल्ट का रहा है, हर चीज का जो है मैं एक्सपेक्टेशन करता हूं वो हो जाता है। तो कुछ ऊपर वाले का आशीर्वाद है, आप लोगों का जो है आ, सम्मान है जी, मतलब मेहनत करते हैं, रिसर्च करते हैं और पता चल ऐसा होगा। तो ये मई का पहला वीक बहुत इंपॉर्टेंट है, 2 या 3 या 4, ये 2 3 4 मई के दिन में आप अपने रिजल्ट को एक्सपेक्ट कर सकते हैं और बढ़िया से तैयारी करिएगा जिससे कि आपका रिजल्ट आए और बेहतरीन आए। तो NDA 1 2023 के रिजल्ट को वेट कर रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद भी जिन बच्चों का नंबर अभी भी आपने जो स्पेकुलेशन किया होगा, जो आपने कैलकुलेशन किया होगा, उसके अकॉर्डिंग अगर आपके मार्क्स 340, 345 से नीचे आ रहे हैं तो please start preparing for the next written exam. Don't even wait for the result, क्योंकि 10-15 दिन का ये समय भी आपका जाएगा। और इस बार तो आपको पता है सितंबर वाले एग्जाम में तो ये बहुत कम दिनों का मौका है, तो इसके लिए आपको जो है पूरा अपना तैयारी करना है। देख लीजिए कोई भी कमी रह गई हो उसको दूर करिए। इस बार तो बोर्ड का पेपर था, सितंबर वाले में ये भी नहीं कह सकते कि सर बोर्ड था पढ़ नहीं पाए, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते रहेंगे और आप आगे बढ़िया से प्रिपेयर करिए। ऑल द बेस्ट, जय हिंद, जय भारत।